तो दोस्तों ये मोटर बहुत ही अच्छे से असेंबल हो गया है। अब हम लोग इसे टेस्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग इस मोटर को टेस्ट करेंगे, फिर Solenoid को टेस्ट करेंगे और उसके बाद दोनों को साथ में हम लोग टेस्ट करेंगे, जैसा कि ये कार में लगा रहता है। अब देखना है कि इसका कनेक्शन कैसे कैसे रहता है। तो ये जो बॉडी है, ये इसमें आपका निगेटिव टर्मिनल कनेक्ट होगा। ये बॉडी ही इसका निगेटिव है, टर्मिनल है। और यहाँ पे देखिए ये जो है पॉजिटिव जो होता है, जो कार में ये अटैच्ड रहता है, यहाँ पे पॉजिटिव टर्मिनल अटैच्ड रहता है। तो यहाँ पे अगर आप लगाएंगे तो ये डायरेक्टली ये मोटर रन नहीं होगा। तो होता क्या है कि जब Solenoid पीछे आता है इसका, तब जाकर के ये और ये एक दूसरे में कनेक्ट होता है। और इसको एक्चुएट करने के लिए यहाँ पे ये जो है, यहाँ पे एक टर्मिनल दे रहता है। यहाँ पे पॉजिटिव सप्लाई जैसे ही आता है वैसे ही ये और ये कनेक्ट हो जाता है और ये आपका मोटर चलने लगता है। और वो जो प्लंजर है वो इस गियर को आगे खींच देता है। ये देखिए यहाँ पे। तो इसका कनेक्शन आप समझ गए। तो हम लोग इसका कनेक्शन करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे निगेटिव ये हम लोग अटैच कर देंगे आपका बॉडी में। ये देखिए ये आपका निगेटिव टर्मिनल से यहाँ पे यहाँ पे ये लग जाएगा निगेटिव में। ये देखिए उसके बाद पहले हम लोग को ये मोटर को टेस्ट करना है। तो मोटर में पॉजिटिव यहाँ पे है, ठीक है। तो ये देखिए नीचे वाले में हम लोग कनेक्ट कर देंगे और ये जो है रेड वाला यहाँ पे पॉजिटिव टर्मिनल पे जैसे ही हम लोग कनेक्ट करेंगे ये मोटर आपका रन होने लगेगा। ये देखिए हम लोग पॉजिटिव ऐड करेंगे, ये देखिए, ये देखिए मोटर चल रहा है और बहुत ही स्मूथ, बहुत ही अच्छे से ये रन कर रहा है। ये आप देख सकते हैं। तो ये मोटर परफेक्ट है, बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है। अब हम लोग इसका Solenoid चेक करेंगे। तो Solenoid चेक करने के लिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे Solenoid का कनेक्शन होता है पॉजिटिव वाला। ये देखिए यहाँ पे देखिए, इसको अर्थ को नहीं मूव करना है। ये देखिए Solenoid यहाँ पे है, ये देखिए यहाँ पे इसको कनेक्ट करना है। ये देखिए सही से इसको, और यहाँ पे हम लोग फिर से पॉजिटिव में कनेक्ट करेंगे इसे। तो ये बहुत अच्छे से काम कर रहा है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे इसे केयरफुली इसको ऑपरेट करना है। ये देखिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको ध्यान देना है कैसे ये जो गियर है आगे आएगा। ये देखिए परफेक्ट, ये Solenoid भी बहुत अच्छे से काम कर रहा है। अब दोनों को एक साथ हम लोग टेस्ट करेंगे जैसा कि कार में लगा रहता है। तो ये देखिए हम लोग पॉजिटिव को यहाँ पे अटैच करेंगे, ये देखिए, ठीक है, और यहाँ पे सप्लाई देंगे, ये देखिए, सही है। और यहाँ पे ये जो है Solenoid को हम लोग को पॉजिटिव देना होगा। तो ये देखिए दोनों को हम लोग टच करेंगे। यहाँ पे ये जो पॉजिटिव है यहाँ पे इससे, ये देखिए इससे हम लोग यहाँ पे ये जो Solenoid का पॉजिटिव है उसमें हम लोग टच करेंगे। ये देखिए, ये देखिए बहुत अच्छे से काम कर रहा है, परफेक्ट, बहुत अच्छे से काम कर रहा है। एक बार आप उधर से देख लीजिए कि ये कैसे काम कर रहा है। ऐसे ही आपका ये कार में ऑपरेट करता है। ये देखिए जैसे ही आप अपने कार का इग्निशन ऑन करते हैं ये कुछ ऐसे काम करता है। ये देखिए, ये देखिए बेंडिक्स आगे आ जाता है, फ्लाईव्हील में मैश कर जाता है, और जैसे ही आप की को बैक करते हैं वो आपका बेंडिक्स पीछे आ जाता है, उसका गियर। ये देखिए, ये देखिए कितना स्पीड में और कितना अच्छा होता है। तो ये जो मोटर है कम्प्लीटली हेल्दी है और बहुत ही अच्छे से ये काम कर रहा है। तो ये परफेक्टली हमने इसे फिट कर लिया। और दोस्तों ये जो Self Motor था बहुत ही गंदे कंडीशन में था, अंदर में बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन था, बहुत ज़्यादा रस्टिंग और बहुत ज़्यादा कार्बन का जो डस्ट था वो सब था, और जो भी ग्रीस था वो सब ड्राई हो गया था। अगर इस Self Motor को हम लोग ऐसे ही छोड़ देते तो ये कुछ दिन के बाद कम्प्लीटली डैमेज हो जाता, बट अब ये सही है। और दोस्तों अगर यही Self Motor को बाहर में अगर आप सर्विसिंग कराने जाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा हाई कॉस्ट वो लोग लेते हैं और बहुत ही ज़्यादा महंगा इसका सर्विसिंग कॉस्ट होता है। और मुझे कितना खर्चा लगा होगा, मुश्किल से थोड़ा बहुत इसे क्लीन करने में मेहनत लगा है और मुश्किल से पाँच दस रुपया का इसमें ग्रीस यूज़ हमने किया और कुछ भी नहीं लगा है। कार्बन ब्रश भी सही था।
तो आपने कभी Self Motor का सर्विसिंग कराया है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों ये जो Self Motor होता है, ये एक बार मैं फिर बता दूं, ये इज्जत होता है कार का। आपके पास कैसी भी कार हो, अगर उसका Self Motor काम नहीं करेगा तो फिर इज्जत चला जाता है। आ, मेरा एक दोस्त था, वो अपने एक आ, मतलब रिलेशन के घर गया था। सुबह जैसे ही उठा वो Self Motor ही काम करना बंद कर दिया। और मतलब नई कार थी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं था, फोर्ड इको स्पोर्ट्स, और उसका ये Solenoid में प्रॉब्लम आ गया था सडनली। अब इलेक्ट्रिकल चीज़ है, मैकेनिकल चीज़ है, तो कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये Solenoid ही काम करना बंद कर दिया था उसमें, तो बस की रिस्पॉन्स ही नहीं ले रहा था और नहीं स्टार्ट हो पाई। तो बाद में फिर सर्विस सेंटर में टो करके गई, उसके बाद ये सब चेंज हुआ तो फिर से अच्छी हो गई। तो यही होता है दोस्तों, अगर Self Motor सही नहीं है तो आपकी कार एक मजाक बन जाती है। <laughs> तो यही है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और नेक्स्ट टाइम अगर आप अपने कार का Self Motor को रिपेयर करना चाहेंगे या सर्विसिंग करना चाहेंगे तो आप बहुत ही आराम से कर सकते हैं। मैंने पूरा डिटेल में बताया, एक एक चीज़ को मैंने अच्छे से कवर किया है और ये बहुत ही ईजी है। कोई भी कार का Self Motor रहेगा आप बहुत अच्छे से उसका सर्विसिंग कर लेंगे। और दोस्तों इसको फिट कैसे करते हैं, तो अगर इस पार्ट में उसे मैं कवर करूंगा तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो मैं एक काम करता हूं, मैं नेक्स्ट एक अलग ही टॉपिक बना दूंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि ये Self Motor कार में कैसे फिट होता है। और ये रिट्स का है और रिट्स स्विफ्ट ये सब का सेम ही इंजन रहता है और बाकी कार में भी सेम ही आपका मतलब पोजीशन रहता है, किसी में थोड़ा सा आगे रहेगा, किसी में पीछे रहेगा। बहुत ही ईजिली अगर एक बार आप देख लेंगे तो बहुत ही ईजिली आप किसी भी कार में ये कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे फिट करना है और सेम उसी वे में आपको निकालना भी रहता है। तो दो सिंपली इसमें बोल्ट रहता है, उसके हेल्प से माउंट रहता है ये इंजन पे। तो दोस्तों प्लीज़ ट्राई किया, अपने दोस्तों में शेयर की, चैनल सब्सक्राइब करो, साथ में उस बेल आइकन को प्रेस किया ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप उसे सबसे पहले देख सके। And at last thank you, thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।